Good morning students. I am your English teacher. This is revision video for class 3 students. In previous class we had completed chapter 1 in English grammar book. Students, पिछले क्लास में हम लोग इंग्लिश ग्रामर में चैप्टर वन को कंप्लीट कर चुके थे। अब इस वीडियो में हम लोग चैप्टर वन का revision करेंगे, जिसका नाम नाउन्स है। फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे पहले ये जानना बहुत ज़रूरी है कि नाउन होते क्या हैं। तो नाउन का डिफिनीशन ये हो सकता है कि a noun is the name of any person, place और एनी थिंग्स। ये नाउन का डिफिनीशन डिफिनीशन हो सकता है। नाउन का हिंदी संज्ञा होता है। तो संज्ञा किसे कहते हैं? किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, भाव आदि के नाम को संज्ञा कहते हैं। ठीक है, तो यहाँ भी देखिए आपके बुक में भी दिया हुआ है कि nouns are naming word. Noun क्या है? नेमिंग वर्ड है। ठीक है, तो नाउन को कितने भागों में बांटा गया है? नाउन को दो भागों में बांटा गया है। कौन कौन सा नाउन है? काउंटेबल नाउन और दूसरा uncountable noun. Countable noun means जिसे हम काउंट कर सकते हैं, गिन सकते हैं। ठीक है, काउंटेबल नाउन मीन्स जिसे हम गिन सकते हैं और अनकाउंटेबल नाउन मीन्स जिसे हम नहीं गिन सकते हैं। ठीक है, तो फिर से मैं आपको कुछ एग्जाम्पल बता रहा हूँ नाउन के बारे में। नाउन के एग्जाम्पल में किसी का भी नाम ले सकते हैं, जैसे राम, मोहन, सीता, गीता। ठीक है, ये हो गया। शहर का नाम हो गया पटना, इलाहाबाद, बेंगलोर सिटी, ये हो गया। उसके बाद हम बोल सकते हैं कि टाइगर, हेन, वॉर्म। ठीक है, body parts, ear, nose, leg. ठीक है, बहुत सारे ट्रीज हो गए हैं। तो इन सब चीज़ों को हम नाउन कहते हैं। तो नाउन को दो भागों में बांटा गया है, countable noun, uncountable noun. Countable noun को तीन भागों में बांटा गया है। कौन कौन से? एक कॉमन नाउन, दूसरा proper noun and third collective noun. Common noun क्या होते हैं? कॉमन नाउन मीन्स कॉमन, सबके लिए वो कॉमन होगा। प्रॉपर नाउन मीन्स स्पेशल और कलेक्टिव नाउन मीन्स ग्रुप, समूह में, ठीक है। तो ये काउंटेबल नाउन के तीन पार्ट हो गए। और अब आ जाता है हम लोग अनकाउंटेबल नाउन पे। अनकाउंटेबल नाउन किसे कहते हैं? तो अनकाउंटेबल नाउन जो होते हैं वो दो तरीके के होते हैं। कौन कौन से? फर्स्ट कॉन्क्रीट नाउन या फिर उसे मटेरियल नाउन भी बोलते हैं। मटेरियल नाउन मीन्स मेटल से रिलेटेड, ठीक है, मैटर से रिलेटेड हो सकते हैं वो। And second abstract noun. Abstract means emotion, emotional, emotion noun जो होते हैं जिसे हम मेजरमेंट नहीं कर सकते हैं, तो इसलिए ये अनकाउंटेबल नाउन में ये आते हैं। तो चलिए, हमारे बुक में दिया हुआ है कि common nouns can be common names. Common noun किसे कहते हैं? कॉमन नेम को कहते हैं। तो एग्जाम्पल में देखिए, animals, birds and insects. Animals, birds and insect में हो गए टाइगर, हेन, वॉर्म। प्लेस में आ गए हमारा एग्जाम्पल कौन कौन सा हो गया? चर्च, पार्क, सिटी, विलेज। ये सब क्या है? कॉमन नाउन हो गए हैं, ठीक है। थिंग क्या हो गया है? थिंग में जैसे कोई सामान हो गया, वस्तु हो गया, बोर्ड, कैलेंडर, मिल्क, ईटीसी, ये सब क्या है? थिंग है। Parts of the body example में ले लीजिए ear, nose, leg. Trees, trees, fruit, vegetable and flowers में एग्जाम्पल क्या हो गया है? Banyan, banyan tree, grapes, potato, nose, ETC, ये सब क्या है? रोज, ये सब क्या है? कॉमन नाउन के एग्जाम्पल हैं। अब हम चलते हैं प्रॉपर नाउन की ओर। प्रॉपर नाउन क्या है? Proper nouns can be special names of. देखिए प्रॉपर नाउन क्या है? स्पेशल नेम होता है। तो ये जैसे किसी पीपल का, किसी भी व्यक्ति का अगर स्पेशल नाम कोई होता है, जैसे एग्जाम्पल में है राम, फरहान, मैरी, ये सब क्या है? स्पेशल नेम है। और अगर मान लीजिए प्लेस पे लेके चलते हैं तो, तो प्लेस में जैसे हो गया कोई विलेज है तो विलेज का नाम कुछ होगा ना, कोई टाउन है उसका भी कोई नाम होगा स्पेशल, सिटी का नाम होगा स्पेशल, स्टेट का नाम होगा, कंट्री का नाम होगा, कॉन्टिनेंट का नाम होगा। ये जितने भी नेमिंग वर्ड्स हैं वो क्या है? स्पेशल नेम है। और ये क्या है? प्रॉपर नाउन है। फिर उसके बाद माउंटेन्स, रिवर्स, लेक्स, वैली, सब के, इन सब चीज़ों के नाम होते हैं, इन सब चीज़ों के नाम होते हैं। तो ये सब क्या है? जितने भी नेमिंग्स वर्ड्स होते हैं, जो स्पेशल नेम है, वो सब क्या है? प्रॉपर नाउन है, ठीक है। तो अब हम लोग कॉमन नाउन और प्रॉपर नाउन में डिफरेंस करना समझ गए होंगे अच्छे से कि कैसे उन लोगों में डिफरेंस कर सकते हैं। कॉमन मीन्स होता ही है क्या? कॉमन, सब में कॉमन होगा वो। जैसे चर्च, कोई भी चर्च, बाइक, कोई भी बाइक, अगर जैसे ही बोला जा रहा है एग्जाम्पल के रूप में कि हाँ हीरो होंडा की बाइक, तो हीरो होंडा क्या हो गया हमारा? स्पेशल हो गया। तो ये स्पेशल नाउन जो हो गया वो क्या हो गया? प्रॉपर नाउन हो गया, ठीक है। तो ये नाउन में कॉमन नाउन और प्रॉपर नाउन में डिफरेंस बहुत ईजी तरीके से हम समझ सकते हैं, ठीक है। तो अब हम चलते हैं एक्सरसाइज की ओर। क्या एक्सरसाइज है हमारा?
एक्सरसाइज टू को बना के लाना है आपको। एक्सरसाइज में सेकंड क्वेश्चन क्या है, पिक्चर को देखना है आपको। पिक्चर देखने के बाद जितने भी कॉमन नाउन्स हैं उन्हें आपको कॉपी पे लिखना है, ठीक है। तो इसमें आपको होमवर्क हो गया, एक्सरसाइज का सेकंड क्वेश्चन आपको होमवर्क में हो गया। उसके बाद एक्सरसाइज का फोर्थ क्वेश्चन आपको होमवर्क के रूप में मैं दे रहा हूँ आपको। ये हमारा फोर्थ क्वेश्चन है, इसमें कि कॉमन नाउन दिए हुए हैं, आपको इनके प्रॉपर नाउन बनाने हैं, ठीक है। आपको इनके प्रॉपर नाउन बना करके कॉपी में revision करना है। उसके बाद कुछ होमवर्क मैं फन टास्क से आपको दे रहा हूँ, जिसमें कुछ इमेजेज हैं जिन्हें आपको name of people, name of animals, name of place and name of thing में आपको डिवाइड करके बनाने हैं आपको, ठीक है। ये तीन होमवर्क आपको मिलेगा, आपको इन तीनों को बना के रखना है कॉपी में। ओके, तो ये हमारा फर्स्ट चैप्टर का revision ख़त्म हुआ। ओके।